नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों बात करेंगे किस्मत की, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है तो अंत तक जरूर देखिएगा। निफ्टी अठारह पाँच सौ पे खड़ी है और ये प्योरली किस्मत का खेल है। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। हम एक गाड़ी चला रहे हैं, ठीक है, मान लेना कि ये बाइक है, मान लेना ये इसके दो पहिए हैं, खैर आपको जो मानना है, कार मान लो, बाइक मान लो, ठीक है। हम इसको चला रहे हैं और हम नहीं, कोई एक बंदा है एक्स, ठीक है, ये बंदा चला रहा है और ये जा करके किसी एक दूसरे बंदे को ठोक देता है। लेट से कि उसी के पास भी लगभग सेम कैटेगरी की गाड़ी है, वो उसको जा करके ठोक देता है। इसी कारण यहाँ पर लग जाता है ट्रैफिक, ठीक है। आप सोचोगे कौन सी स्टोरी सुना रहा हूँ, बहुत मज़ेदार स्टोरी है, ध्यान से देखना। ट्रैफिक लग जाता है, यहाँ पर एक और बंदा है जो गाड़ी से जा रहा था और ट्रैफिक के कारण वो ऑफिस नहीं पहुँच पाता है, ठीक है, ऑफिस नहीं पहुँच पाता है, वो ऑफिस नहीं पहुँच पाता है। ये कहानी यहीं छोड़ते हैं और इस कहानी पे थोड़ा सा पीछे आते हैं, ठीक है। ये वाला जो बंदा था इसने ठोका इसलिए क्योंकि ये स्पीड से जा रहा था, और स्पीड से इसलिए क्योंकि इसकी वाइफ ने खाना लेट बनाया था। और खाना लेट क्यों बनाया था? क्योंकि कल ये लोग पार्टी गए थे, ठीक है। और पार्टी क्यों गए थे? क्योंकि इसकी वाइफ की किसी सहेली की शादी रही होगी, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आप देख रहे हो ना कितनी घटनाएं जुड़ी हैं, समझ गए। उसकी शादी थी, इसी डेट को थी, और फिर ये बंदा लेट खाना पाता है, इसी कारण ऑफिस के लिए लेट निकलता है, इसी कारण ये गाड़ी तेज चलाता है, इसी कारण ये ठोंक देता है, इसी कारण जाम, जाम लगता है, इसी कारण एक और बंदे की जो ऑफिस की मीटिंग है वो मे बी मिस हो जाती है। मान लेना कि यहाँ पर मीटिंग थी और मीटिंग मिस हो जाती है, इसलिए इसका इंक्रीमेंट रुक जाता है, इसका इंक्रीमेंट रुक जाता है, इसलिए इसके घर में कलह मच जाती है। देख रहे हैं ना कितनी चीज़ें आपस में जुड़ी हैं। और ये बहुत छोटे लेवल की, बहुत ही माइन्यूट लेवल की, अगर एआई के टर्म्स में आप इसको देखोगे ना तो बहुत ही मिनिस्क्यूल लेवल की मैं बातें कर रहा हूँ, ठीक है, बहुत छोटे लेवल पे मैं बात कर रहा हूँ कि एक घटना हमारे सामने जो लाइव है ना, उसके पीछे चेन ऑफ इवेंट्स हैं, चेन ऑफ इवेंट्स। और ये हज़ार नहीं, दस हज़ार नहीं, ये मिलियंस नहीं, ये ट्रिलियंस ऑफ चेन्स के कारण वो घटना हमारे सामने घटित हो रही है। समझ गए? कोविड वायरस का केस ले लो या कहीं पर भी आप एक चीज़ देखोगे, आपके सामने जो भी घटित हो रहा है, लेट से कि आप किसी एक कंपनी में जॉब कर रहे हो, आप उस कंपनी में जॉब कर रहे हो, आपको लगता होगा कि ये तो बहुत ही एज इट इज़ बात है। नहीं, आपने उस कंपनी को सेलेक्ट किया किसी कारण से, वही कंपनी आपके यहाँ आपको प्लेसमेंट देने क्यों आई, उसके पीछे भी बहुत सारे कारण होंगे, ठीक है। आपने ही उस, आपने उसी कंपनी को क्यों चूज़ किया, उसके पीछे भी बहुत सारे कारण होंगे। कंपनी से पीछे जाते हैं, आपने वही कॉलेज क्यों सेलेक्ट किया, वही कॉलेज को हटा देते हैं, आपने वही कोर्स क्यों सेलेक्ट किया, कोर्स हटा दो उससे पहले सब्जेक्ट सिलेक्शन। देख रहे हैं ना कितनी चीज़ें घटित होती हैं धीरे धीरे करके, और फिर हमारा प्रेजेंट तैयार होता है। और हम सबको फिक्र किस चीज़ की होती है, फ्यूचर की। खैर, किस्मत की बात हो रही थी, और किस्मत आप सोच लीजिए इसी को कहते हैं। हम सब सोचते हैं ना कि हमारी किस्मत कहीं निर्धारित है, नहीं, ये सब चीज़ें कहीं निर्धारित नहीं है। हम सब इतने भयंकर वाले उसमें रहते हैं, क्या कह सकते हैं उसको, मतलब समझ लो कि एक ऐसा इवेंट हमारे सामने हो रहा है जिसके पीछे का हम जो एग्जैक्ट रीज़न है वो कभी ढूंढ नहीं पाएंगे। ठीक है, हम लोग बोलते हैं ना कि इस कारण ये हुआ, नहीं, हम कारण कभी नहीं ढूंढ सकते, हम कारण कभी ढूंढ ही नहीं सकते। बाज़ार अठारह पाँच सौ पे खड़ी है, हम कारण नहीं ढूंढ पाएंगे। और ये सब चीज़ें बहुत अच्छे माहौल में आपको समझनी पड़ेंगी। मैंने इसलिए आपको शुरुआत में बोला था वीडियो अंत तक देखना, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी बोरिंग हो सकती है। आप सोचोगे मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि एक्सेप्ट, एक्सेप्टेंस, एक्सेप्ट करना सीखिए। जो भी आपके सामने है उसको एक्सेप्ट करो। बाज़ार अठारह पाँच सौ पे है, एक्सेप्ट करो। आपको कल लॉस हुआ, एक्सेप्ट करो। आपको अभी तक मार्केट में लॉस हुआ है, एक्सेप्ट करो। आपको अभी तक प्रॉफिट हुआ है, एक्सेप्ट करो, आगे बढ़ो। ठीक है, अब इसको दूसरे एंगल से ऐसे समझाता हूँ कि स्माइल करना आपको लगता होगा बहुत अच्छी बात है, मैं इसको अच्छी बात नहीं मानता हूँ। और ये सिर्फ मैं हंड्रेड परसेंट इसको नहीं बोल पा-, पाऊँगा क्योंकि अभी इस पर हंड्रेड परसेंट मैंने काम नहीं कर लिया है, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि स्माइल करने की ज़रूरत किसको पड़ेगी। स्माइल करने की ज़रूरत किसको है? जिसको कुछ ना कुछ तकलीफ़ है। भाई मुस्कुराना किसको पड़ रहा है? जिसको गम छुपाना होगा वही तो मुस्कुराएगा, नहीं तो मुस्कुराने की ज़रूरत क्या है? क्या वो हमारा नेचुरल बिहेवियर है? नहीं, उसमें भी थोड़ा बहुत मसल्स को स्ट्रेस होता है। इसीलिए कभी भी आप देखे होंगे ना, हम लोगों के यहाँ जो फ़ोटोज़ होती हैं, मूर्तियाँ होती हैं, वो कभी ऐसे हंसते हुए या रोते हुए नहीं होती हैं, बहुत ही normal, normal in the sense समझ रहे हो ना, आपके माथे पे कोई शिकन नहीं, एकदम नॉर्मल। आप अभी जैसे वीडियो देख रहे हो, हो सकता है कुछ लोग माथा सिकोड़ के देख रहे हो, कुछ लोग नाक इधर करके, कुछ लोग आंखें थोड़ी सी इधर उधर करके, होता है ना कभी कभी मुंह टेढ़ा करके, हम कभी लेटे हैं टेढ़े मेढ़े, समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ। एकदम कंफर्टेबल होके आपने कभी सोचा कि मैं बैठूँ, मैं देखूँ, तो वो चीज़ है जिसको हम सबको अप्रोच करना है। तो उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा ना कि भाई साहब अभी हम थोड़े से गड़बड़ हैं, थोड़े से बेटर कर सकते हैं। खैर, एक्सेप्टेंस की बात हम मार्केट के केस में कर रहे थे, और यहाँ पर हम इस ये जो बात जोड़े ना कि भाई साहब हम क्या तलाश कर रहे हैं, हमको चाहिए क्या, उसके लिए हमको थोड़ा सा ये समझना पड़ेगा कि स्माइल करना, रोना धोना, ये सब इवेंट है और ये किसी ना किसी कारण से आ रहा होगा और वो कारण हम कभी डिकोड कर नहीं पाएंगे। तो हमको एज it is, मतलब कि जो ह्यूमन नेचर होना चाहिए, या यूँ कह सकते हो कि जो हमारा पॉस्चर नहीं कह सकते उसको, मतलब जो नेचुरली हमको जो बिहेवियर दिखाना चाहिए ये वो, वो यही है कि ना हम खुश हो ना हम दुखी हों। और अगर उसको मार्केट के टर्म्स में देखोगे, ना हमें प्रॉफिट हो ना हमें लॉस हो, मतलब कि हमें जो कर्ता भाव है उससे मुक्त करना है खुद को। अब आप सोचोगे ये कथा स्पिरिचुअल हो गई है, नहीं, मैं आपको यही बात समझाना चाहता हूँ और ये वीडियो इसीलिए इंपॉर्टेंट है। कर्ता भाव से आपको मुक्त होना है कि जो भी आपको कर्म करना है आपको उस पर फोकस करना है। और मैं अक्सर ये चीज़ें लोगों को बहुत अच्छे से समझाता हूँ कि भाई साहब अगर आपने जो भी कर्म सेलेक्ट किया है उसकी वैल्यू है ठीक है, तो आप रास्ते में ना इस दुकान पे रुकोगे, ना इस दुकान पे, ना इस दुकान पे, आपको सिर्फ अपनी मंजिल याद रहेगी। और अगर जिसको मंजिल याद है वो गाड़ी चलाने पे भी ऑलमोस्ट 99.9% फोकस रखेगा। वो ये नहीं करेगा कि मैं गाड़ी बहुत तेज़ चला लेता हूँ। भाई जो गाड़ी बहुत तेज़ चला के मंजिल की तरफ जा रहा हो ना, ध्यान से सुनना, जो गाड़ी बहुत तेज़ चला करके मंजिल की तरफ जा रहे हो, जा रहा हो, उसको मंजिल से कोई प्यार नहीं है। वो ego satisfaction, short term pleasure के पीछे भाग रहा है। फिर से इस चीज़ को मैं रिपीट कर रहा हूं कि जिसको सच में अपनी मंजिल से प्यार होगा वो गाड़ी बहुत तेज़ नहीं चलाएगा, वो गाड़ी बहुत धीरे नहीं चलाएगा, वो ऑप्टिमल स्पीड पे चलाएगा। और इसी को मैं बोलता हूँ रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, ठीक है। रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीखिए कि जो भी आपके सामने है उसको एक्सेप्ट करो और अपनी कुछ जिम्मेदारियां समझ करके कुछ कर्म करो। समझ गए? तो बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर घुमा फिरा के आपको बताना चाहिए और उसका जो क्रक्स आ रहा है वो शुरुआत हो रही है किस्मत से, और जो क्रक्स आ रहा है वो आ रहा है एक्सेप्टेंस पे। तो जो भी हमारे सामने है, जो भी है भाई साहब, जो भी है, आपके माँ बाप अच्छे हैं एक्सेप्ट करो, बुरे हैं एक्सेप्ट करो, रिलेशनशिप्स अच्छी चल रही हैं वेल एंड गुड एक्सेप्ट करो, बुरी चल रही है एक्सेप्ट करो। अब आगे की जिम्मेदारी उठाओ, आगे क्या करना है, जो बेस्ट पॉसिबल एक्टिविटी आपके अपने लिए हो सकती है उस पर फोकस करो। अब आएंगे हम ट्रेडिंग पे कि ट्रेडिंग में, इन्वेस्टिंग में हम इसको कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं और कैसे हम इसमें आगे बढ़ सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर थोड़ी सी सफाई कर लेते हैं, फिर मिलते हैं। सफाई कैसे होगी? ऐसे, वाह यार, ऐसे तो हम करते रह गए सफाई। ये हम ले लेते हैं, इरेजर से नहीं होगा। मैं एक काम करता हूँ, स्निपिंग टूल, जिनको, जिनके पास विंडोज़ है उनके लिए ये ट्रिक मज़ेदार है और ये सब चीज़ें मैं समझ लो कि जुगाड़ के तौर पे यूज़ करता हूँ, ठीक है। अच्छी बात है ना, कुछ सीखा आपने। खैर विंडोज़ वाले तो कुछ सीख ही जाते हैं और लोगों को काफ़ी तकलीफ़ें झेलनी पड़ती हैं ये सब काम कारनामे करने के लिए। सफाई हो गई, अब लिखते हैं, ये इरेज़र आ गया, हम इसको पेन बना लेते हैं, ठीक। ये हो गई हमारी इन्वेस्टिंग, ठीक है, और ये हो गई हमारी ट्रेडिंग। अब आप सोचोगे कि इन दोनों चीज़ों में कॉमन क्या है? कॉमन है हमारी एक्सपेक्टेशंस, उम्मीदें, ठीक है। उम्मीदें हमें दोनों से हैं कि हमें दोनों से क्या हो, प्रॉफिट हो, और हमको दोनों में एक्सेप्टेंस दिखानी पड़ेगी। इन्वेस्टिंग में एक्सेप्टेंस ऐसी कि भाई साहब हमारे माँ बाप ने, हमारे दादा दादी ने क्यों नहीं शेयर्स खरीदे, एक्सेप्ट करो यार, उनके पास जो बेस्ट पॉसिबल चीज़ें थी उन्होंने वो करके हमको दिया है और हम उस पर कंप्लेन नहीं कर सकते, हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। बुरा दिया अच्छा दिया, हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, जो है हमारे पास उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। ट्रेडिंग में भी बिल्कुल सेम चीज़ है कि हम अभी तक सीख क्यों नहीं पाए, हम हम अभी तक प्रॉफिट क्यों नहीं कमा पाए। अब मान लेते हैं कि आप इन्वेस्टिंग में हो और अभी तक आपको सिर्फ और सिर्फ लॉस हुआ है, तो जब तक आप ये एक्सेप्ट नहीं करोगे कि ये जो लॉस है ये आपको बाज़ार ने नहीं दिया है, आपकी किस्मत ने दिया है। और किस्मत ने दिया है इसका मैं ये कारण बिल्कुल नहीं आपसे ये कहना चाहता कोई ऊपर बाहरी ताकत है जो आपको नुकसान कराना चाहती है, नहीं। जो रीज़न है ना, हम उसके पास कभी पहुंच नहीं पाएंगे क्यों आपको नुकसान हो गया, ठीक है। हम गलत किसी को भी ठहरा सकते हैं और हमारे पास बहुत ही आ, सुकून वाला कारण भी, मतलब सॉरी, हमारे पास एक बहुत ही ताकतवर हथियार है किसी और को दोषी ठहरा देना और ख़ुद का ईगो सेटिस्फाई कर लेना। लेकिन ये दोस्त अच्छी बात नहीं है, इस पर मैं भी काम कर रहा हूँ, आपको भी करना चाहिए। मैं जो चीज़ें सीखता हूँ वही आपको समझा रहा हूँ और जिसको मैं अपनी लाइफ में उतारने की कोशिश कर रहा हूँ वही आपको सिखा रहा हूँ कि भैया आपके सामने लॉसेस खड़े हुए हैं, उसके पीछे कोई जिम्मेदार नहीं है, ना हम ना कोई और। जो भी चीज़ें हैं आप उसको एक्सेप्ट कर लो और अब आगे अगला कदम जो बढ़ाना है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपकी यही है कि उन लॉसेस को रिकवर करना है आपको। लेकिन ये फोकस मत रखिएगा कि मैं वो लॉसेस रिकवर कर रहा हूँ, आपको फ्रेश प्रॉफिट पे काम करना है। फ्रेश प्रॉफिट पे आप काम करोगे तो लॉसेस ऑटोमेटिकली रिकवर होंगे, ये आपके बैक ऑफ द माइंड में चीज़ें रहेंगी। लेकिन रियलिटी में आपको फोकस किस पे करना है, फ्रेश प्रॉफिट्स पे, इन्वेस्टिंग में। और ये प्रॉफिट बहुत छोटे टाइम फ्रेम में मत देखिएगा क्योंकि बात यहाँ पर इन्वेस्टिंग की हो रही है। बिल्कुल सेम चीज़ें आप ट्रेडिंग पे इंप्लीमेंट कर दो, समझ गए। आई होप मैं आपको जो समझाना चाहता था वो आप समझ गए होंगे कि किस्मत दोस्त बहुत अच्छी, एक मूवी में तो बहुत गंदी बात बोल दिया था किस्मत के लिए, शायद आप में से कुछ लोगों ने वो मूवी देखी हो, खैर घटिया मूवी थी, ठीक है। तो किस्मत मैं पहले भी बोलता था कि भाई साहब होती है, लेकिन ये किसी बाहरी ताकत के कारण हमारे ऊपर मेहरबानी या आ, क्या कहते हैं ओले नहीं गिराती है। जो होना है वो हो कर रहेगा, इसीलिए हमारे ग्रंथों में ये सब बातें लिखी हैं, ठीक है। लेकिन हम उसके लिए रोना नहीं रो सकते ना, और उस पर हम खुशी नहीं मना सकते। जैसे कुछ लोग पूछते हैं कि वो करोड़पति है उसको क्या टेंशन है, तो वो खुशी नहीं मना सकता, उसको बस एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और आप दुख मत, दुखी मत हो जाओ, क्योंकि आपके पास ये बुद्धि तो भगवान ने दी कि वो करोड़पति है, ये आप देख पा रहे हो, छोटी बात है, कोई और दुनिया में दे सकता है आपको। भगवान कहने का मतलब मैं किसी ऊपर बैठे हुए बंदे को नहीं बोल रहा हूँ, मैं उसी बन, उसी चीज़ को बोल रहा हूँ, उसी ताकत को बोल रहा हूँ जो ताकत ये चेन ऑफ इवेंट्स करा रही है। होता जाएगा, कब कौन किसका मूड ख़राब हो, कब किसकी बीबी किससे झगड़ा कर ले और कब हमारा प्रमोशन रुक जाए। कभी सोचे हो ये सब? और यही हो रहा है दुनिया में। गौर से देखो, आंखें बंद करो पाँच मिनट और सोचो कि यही नहीं हो रहा है, यही नहीं हो रहा है कि आप जिस जॉब में हो आज, जिस कॉलेज में हो आप, जिस सेमेस्टर में हो आप, वहीं पर आप क्यों हो? इसके पीछे चेन ऑफ इवेंट्स हैं और हम उनमें से 99% इवेंट्स पे कोई एक्शन नहीं ले सकते थे। हमारी जो चॉइस करने की आज़ादी थी वो कुछ ही इवेंट्स में थी। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? तो जो भी है उसको एक्सेप्ट करो, और जो एक्सपेक्टेशंस हैं इन्वेस्टिंग से, ट्रेडिंग से, वो एक ही है, प्रॉफिट कमाने की, वो तो होनी चाहिए यार, क्योंकि वो नहीं होगा तो हम काम ही क्यों कर रहे हैं। लेकिन उस चीज़ के पीछे भागते वक्त आपको ये नहीं देखना है कि मैं मौज मना लूँगा, ट्रेडिंग बहुत मज़ेदार चीज़ है, इन्वेस्टिंग बहुत मज़ेदार चीज़ है। चैलेंजेस आएंगे, लेकिन उन चैलेंजेस में खुद को स्ट्रेस नहीं देना है। जैसे आप में से बहुत सारे लोग फिर से स्ट्रेस में आ गए होंगे, माथा सिकोड़ लिए होंगे, आंखें इधर उधर कर लिए होंगे, ठीक है, तो वो नहीं करना है। कभी देखो एकदम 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 सब कुछ ढीला छोड़ो अपना, आ, जो आपके ब्रेन सेल्स हैं उनको थोड़ा सा रिलैक्स करने की कोशिश करो। ऐसे नहीं सेल्स सामने से नहीं हो पाएंगे, लेकिन कम से कम ब्रेन, जो आपकी, आपके फोरहेड के मसल्स हैं उनको थोड़ा सा रिलैक्स करो, आँखों की मसल्स को रिलैक्स करो, ठीक है। कभी देखो गला प्यार से थोड़ा इधर उधर घुमा के देखो, आपको फील होगा कि हाँ सच में इंसान इस चीज़ के लिए बना है, वो हंसने के लिए नहीं बना है। आप देखते हो जब इंसान हंसता है कितना, क्या बोलूँ <laughs> खैर हंसता मैं भी बहुत हूँ, लेकिन क्या ही कहें, जिसको दर्द होता है एक्चुअली में उसी को हंसने की ज़रूरत पड़ती है, और इसके पीछे का कारण भी आप डिकोड कर सकते हो। तो चलिए, ये वीडियो इम्पॉर्टेंट है और इसको आप दोबारा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैंने आपको बात सिखाई वो क्या है, एक्सेप्टेंस वाली, और वो जिस दिन आपके जीवन में उतरने लगेगा आप फिर मार्केट को सच में मतलब भगवान मानने लगोगे। भगवान इन द सेंस कि हाँ यार मार्केट जो करती है, जो भी करती है, भाई हमारा पूरा पोर्टफोलियो जला करके राख कर दी, एकदम सही की। आप एक्सेप्ट करोगे, आप एक्सेप्ट करोगे, क्योंकि वहाँ पर हम कुछ ना कुछ गड़बड़ी किए होंगे, और वही जो गड़बड़ी होगी वो मल्टीपल चेन रिएक्शन से हमारे सामने आ रही होगी। समझ गए? अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हम सब कल से एकदम लापरवाह हो जाएं, केयरलेस हो जाएं, क्योंकि कुछ भी कभी भी हो सकता है। ना ना ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी याद रखना, नहीं पता चले कल से आप सब केयरलेस। रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है इस वक्त, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, इस वीडियो को ध्यान से देखना। और कितने लोग अपनी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भूल करके कहीं और लग गए होंगे, लग गए होंगे ना। और कितने लोग ये रिस्पॉन्सिबिलिटी समझेंगे कि इस वीडियो को लाइक करें। तो लापरवाह नहीं बनना है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझनी है, और अभी जो बेस्ट पॉसिबल चीज़ हो सकती है वो करना है। आई होप आपको बात समझ में आई। आप लोग इतनी रात में भी वीडियो अपलोड करने के बाद भी देखते हो, उसके लिए आपको मैं कितना धन्यवाद करूं, मुझे लगता है कि वो हमेशा ही कम रहेगा। आप सभी को बहुत बहुत, अ, प्रेम, आभार आप सभी का। वीकेंड है तो लर्निंग वाली वीडियोस को रिपीट कर लेना अगर कुछ मिस कर गए हो। बाकी अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में, जल्दी मिलेंगे। नमस्कार।